भारत में EVM को लेकर बहस जो है तेज हो रही है और इंडिया गठबंधन ने एक बड़ा प्रस्ताव चुनाव आयोग को भेजा है, लेकिन चुनाव आयोग क्या उस प्रस्ताव को मानेगा? नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. विपक्ष जहां कह रहा है कि संविधान खतरे में है, संसद में 142 सांसदों के सस्पेंशन को लेकर विवाद चल रहा है, वहीं सबसे बड़ा जो एक गठबंधन बना है जिसमें लगभग 28 दल हैं, वो कह रहे हैं कि वीवीपैट को लेकर उन्होंने चुनाव आयोग को एक मसौदा भेजा है। उस मसौदे के हिसाब से यह है कि वो मांग कर रहे हैं कि वीवीपैट की गिनती हो और जनता को वो पर्ची जो दिखता है वो हाथों में मिले और एक बॉक्स में वीवीपैट को गिराया जाए और उसकी गिनती हो और तब जाकर चुनाव नतीजे घोषित कर दिए जाए। लेकिन चुनाव आयोग का सुप्रीम कोर्ट में तर्क है कि हम 5 दिनों तक वीवीपैट की गिनती नहीं करा सकते हैं, बड़ा वक्त लगेगा। लेकिन सवाल है कि जो चुनाव आयोग, सोचिए अभी 4-5 राज्यों का विधानसभा चुनाव हुआ था, 7 नवंबर को वोटिंग हुई, फिर जाकर तीस, एक, तीस, इकतीस दिसंबर को वोटिंग हुई, 3 दिसंबर को नतीजे आए। इकतीस, पांच राज्यों के चुनाव में 7 नवंबर को पहली दौर की वोटिंग हुई, उसके बाद 30 नवंबर तक वोटिंग चली, 3 दिसंबर को नतीजे आए। तो सवाल है कि जब वोट डाल के लोग एक महीना इंतजार कर सकता है तो 5 दिन गिनती के लिए क्यों नहीं? यह सबसे बड़ा सवाल है, इस पर भी आऊंगा। लेकिन EVM की थोड़ी कहानी आप जान लीजिए। दरअसल राजीव गांधी 412 सीट जीतकर चुनाव में आए थे। मान्यवर कांशीराम साहब अपने राजनीति के सबसे शिखर पर थे और उन्होंने नारा दिया था, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी। राजीव गांधी की सत्ता जा रही थी, उनको पता चल गया था कि सत्ता जाएगी। वही राजीव गांधी जिन्होंने अपने समय में 68 सांसदों को सस्पेंड किया था, वही राजीव गांधी संसद से बिल बनाकर EVM ले आए और उसके बाद धीरे धीरे वाजपेयी की सरकार आते आते उस EVM को पूरी तरह से देश में लागू कर दिया गया और EVM से चुनाव होने लगा। उसके बाद वाजपेयी की सत्ता से बाहर हुए, शाइनिंग इंडिया का नारा फ्लॉप हुआ और यूपीए 1 की सरकार बन गई। उसके बाद फिर यूपीए 2 आ गई, बीजेपी में खलबलाहट मच गई, आडवाणी अलबला गए, जल जीएल नरसिम्हा ने एक किताब लिख डाली, सुब्रमण्यम स्वामी सुप्रीम कोर्ट चले गए। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने EVM को संदिग्ध माना और उसमें वीवीपैट लगाने की बात हुई। वीवीपैट लगा, लेकिन सवाल है कि 6.5 लाख EVM के वीवीपैट खराब निकले। वाई कुरैशी कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं। उसके बाद बहुत सारे सवाल उठे। चुनाव आयोग ने एक बार कहा कि बिना छुए हुए EVM को टैंपर करना है। सोशल मीडिया पर लोगों के अजीब गरीब तर्क भी है। वो कहते हैं कि चांद पर मॉनिटर हो सकता है, ये इंटरनेट से दुनिया चल रही है, रेड लाइट को बिना इंटरनेट के सेट कर दिया जाता है। सवाल है कि EVM एक प्रोग्रामिंग चिप ही तो है, क्या उस चिप को प्रोग्राम नहीं किया जा सकता है किसी पार्टी किसी दल के पक्ष में? यह सबसे बड़ा सवाल है। और ऐसा हो सकता है कि बीबी पर आपको प्रोग्रामिंग है, मशीन है, ऐसा प्रोग्राम कर दिया जाए कि आप वोट कहीं डालेंगे और वो पर्ची में भी दिखेगी, लेकिन वो काउंटिंग के समय कहीं और हो जाएगा, क्योंकि फंक्शन तो अलग है। जैसे आप कैलकुलेटर है, आठ गुने आठ चौंसठ, आप गुना मल्टीप्लाई कीजिए चौंसठ है, लेकिन मैं एक कैलकुलेटर बनाऊं, मशीन है, आठ गुने आठ बहत्तर, मेरी मशीन है, मेरी कैलकुलेटर है, मैंने प्रोग्रामिंग किया है, मैं आठ गुने आठ, आठ गुने आठ चौंसठ, ये तो सही बात है ना, दुनिया मानती है इसको, लेकिन मैं आठ गुने आठ बहत्तर कर दूं और ये भी प्रोग्रामिंग कर दूं कि आठ गुने आठ बहत्तर दिखेगा, उस समय तो आठ गुने आठ चौंसठ दिखेगा, लेकिन एक घंटे बाद जब मैं उसको टोटल फिर से दबाऊंगा तो वो बहत्तर हो जाएगा। ऐसा भी तो हो सकता है। तो मशीन को लेकर पूरी दुनिया में संदिग्धता रही है। अमेरिका ने बैन कर रखा है, जापान नहीं कराता है, इटली नहीं कराता है, दुनिया के तमाम विकसित देश में EVM से चुनाव नहीं होता। इसको लेकर अखिलेश यादव भी बोल चुके हैं, मायावती कई बार सवाल उठा चुकी हैं, लेकिन चुनाव आयोग का तर्क है और इस देश की मनुवादी मीडिया का। दरअसल जब मान्यवर साहब ने नारा दिया कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी, और उसके बाद EVM ले आ गया, और अब तो सुनने में आया कि आप EVM पर बहस ही नहीं कर सकते हैं, चर्चा ही नहीं कर सकते हैं, बात ही नहीं कर सकते हैं। अब विपक्षी दलों ने एक चिट्ठी लिखी है चुनाव आयोग को और उन्होंने कहा है कि आप भले EVM से वोट कराइए, लेकिन पर्ची जो है वो निकलना चाहिए और वो जनता अपने हाथ में लेकर एक बॉक्स में डाले और फिर से उसका काउंटिंग हो। तो इससे अच्छा तो बैलेट पेपर से ही चुनाव करा लो। मुझे ये भी नहीं समझ में आता है कि आखिर कांग्रेस विपक्षी दल जो है वो सीधे सीधे कहता क्यों नहीं कि EVM से चुनाव ना हो। ये सबसे बड़ा सवाल है, लेकिन ये सब कुछ कांग्रेस की देन है और आज के डेट में सबसे बड़ा मुद्दा EVM का है। इसको बहुजन समाज के लोग एक दूसरे कॉन्टेक्स्ट से भी देखते हैं। सोचिए, इस देश में जब संविधान लागू हो रहा था, जब वोट का अधिकार मिल रहा था, तो कुछ लोगों ने कहा कि पढ़े लिखे वोट दे, कुछ लोगों ने कहा टैक्स वाले वोट दे, कुछ लोगों ने कहा कि बड़े लोग वोट दे। बाबा साहब ने सबको एक वोट का अधिकार दिया, गरीब हो, अमीर हो, किसी कम्युनिटी का हो, और नतीजा आपके सामने है। शुरुआत में एससी एसटी के रिजर्व सीट पर लोग अपने नौकरों को जिताते थे। उसके बाद बहुजन आंदोलन तेज हुआ, मान्यवर कांशीराम साहब का दौर आया, दलित पिछड़े आदिवासी नेताओं के संघर्ष हुए, कहीं शिबू सोरेन आने लगे, कहीं जगदेव बाबू आने लगे। मनुवादी मीडिया ने कहा कि अरे ये तो राजनीति का अपराधीकरण हो रहा है, लालू यादव, तमाम लोग आने लगे। राजनीति आगे बढ़ते गई। आज जो ओबीसी एससी एसटी की बात हो रही है पहले नहीं होती थी। आज ओबीसी की जो बात हो रही है मंडल कमीशन से पहले कभी नहीं होती थी। पहले तो मनुवादी मीडिया ने कहा कि ये आपराधिक राजनीतियों का अपराधीकरण हो रहा है, फिर क्या करने लगा कि वो सोचिए, लेकिन आज सोचिए राजनीति का पैसाकरण हो गया, अपराधीकरण कभी नहीं हुआ। फिर जब सोशल जस्टिस की लड़ाई चली, बिरानवे में मंडल कमीशन लागू हुआ, तब मीडिया ने कहना किया तो जातिवादी राजनीति है, ये जातिवादी राजनीति के खिलाफ है मंडल कमीशन और बहुजन समाज।
उसके बाद धर्म और जाति की राजनीति इस देश में जो लोग करते थे, जिस दो लोग जाति के नाम पर मलाई खाए, जो लोग जाति के नाम पर सीएम पीएम बने रहे, दूसरों को मौका ही नहीं दिया, उनको आज छटपटाहट होती है, उसके बाद EVM ले आया गया। अब बहुजन समाज को लगता है कि जब तक EVM रहेगा तब तक कांग्रेस बीजेपी की सत्ता तो आती रहेगी, लेकिन सपा, बसपा, आरजेडी, जेडीयू, डीएमके जैसे दलों को कभी-कभी दे दिया जाएगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि बकरा को हलाल करने के लिए किसी को, अगर आपको, आपको बकरा और मुर्गा दो है, आपको कभी-कभी मुर्गा दे दिया जाएगा, बकरा रख लिया जाएगा। तो EVM को लेकर कम से कम इस देश के 90-95% लोग तो उसके खिलाफ हैं, EVM के साथ वही हैं जो लोग सत्ता में हैं। तो सवाल है कि EVM बैलेट पेपर से चुनाव क्यों ना हो, और आखिर चुनाव आयोग EVM को इतना होली क्यों मानता है? भारत के नागरिकों को क्या अपने, अपने लिए सवाल करने का हक नहीं है, अपनी बात कहने का हक नहीं है? और अगर EVM सही था तो फिर वीवीपैट क्यों आया? और अगर वीवीपैट पर भी सवाल उठ रहे हैं तो फिर दूसरा ऑप्शन क्यों नहीं? ये सबसे बड़ा सवाल है। और टाइमिंग को लेकर आर्गुमेंट देना कहाँ तक सही है? जब आप वोट डालकर एक महीना इंतजार कर सकते हैं तो काउंटिंग के लिए कोई 5 दिन का इंतजार क्यों नहीं कर सकता है? तो ये विपक्षी दलों ने बड़ा मैसेज दिया है कि या तो EVM से चुनाव ना हो, और अगर EVM से चुनाव होता है तो जो, जो वीवीपैट से जो पर्ची निकलती है उसको एक बॉक्स में डाला जाए, उसका मिलान किया जाए। सबसे बड़ा सवाल ये है। तो सोचिए 2024 का चुनाव में EVM भी एक बड़ा मुद्दा होगा, वीवीपैट भी बड़ा मुद्दा होगा, और विपक्ष के 28 दलों ने कम से कम ये चिट्ठी तो लिख दी है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती भी इसको लेकर लगातार कह रही हैं। तो तमाम विपक्षी दल कह रहे हैं कि EVM से चुनाव कहीं से भी भरोसेमंद नहीं है, लेकिन इस पर ना आप वीडियो बना सकते हैं, न चुनाव आयोग इस पर तैयार है। वहीं लोकसभा से एक बिल भी पास हो गया है कि चुनाव आयोग की नियुक्ति में पहले प्रधानमंत्री, नेता प्रतिपक्ष और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते थे। अब उनका कहना है कि नेता प्रतिपक्ष होंगे, प्रधानमंत्री होंगे और कैबिनेट मिनिस्टर होंगे। मुझे इसमें बहुत ज़्यादा आपत्ति जैसा कोई बात नहीं लगती है। तो भारत में डेमोक्रेसी है, धीरे धीरे भी चीज़ होगा, लेकिन EVM को लेकर लगातार शक पैदा होता है। EVM को लेकर लगातार लोग सवाल पूछते हैं और लोगों को लगता है कि EVM भरोसेमंद नहीं है, बैलेट पेपर से चुनाव हो, ताकि हम जिसको वोट दे रहे हैं वो अपनी आंखों से दिखे और वो जब काउंटिंग हो तो वो सबूत के तौर पे भी रहे। तो सोचिए जो कांग्रेस EVM लेकर आई थी आज वो उसके विरोध में है। और सोचिए जो कांग्रेस 10 साल मीडिया का बहिष्कार नहीं झेल पा रही है, बहुजन समाज पिछले 75 आज़ादी के बाद से मीडिया का बहिष्कार झेल रहा है। तो इसलिए सचेत होइए और अपने कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक अधिकार के प्रति सचेत होइए, अपने सवाल जरूर उठाइए सरकार से। सरकार से सवाल पूछना जरूरी है, बस किसी भी तरह के असंवैधानिक रास्ता ना अपनाइए।
आप डेमोक्रेटिक तरीके से, संवैधानिक तरीके से आपको सवाल पूछने का हक है और विपक्षी दलों ने लगातार EVM को लेकर सवाल पूछा। सोचिए, जब कांग्रेस की यूपीए टू सरकार में थी तब उस समय बीजेपी के नेता EVM पर सवाल उठाते थे। ऐसा नहीं है कि तो ये बात है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि क्या इंडिया गठबंधन ये प्रॉमिस करेगा कि 2024 में वो आते हैं तो EVM से चुनाव आगे कैंसिल कर देंगे, वो EVM को हटा देंगे? अखिलेश यादव ने तो ये भी प्रस्ताव रखा कि 2024 के बाद अगर इंडिया गठबंधन आता है तो EVM से चुनाव न हो। तो ये सारी बड़ी खबरें हैं EVM को लेकर लगातार आर्टिकल लिखे जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं और विपक्षी दलों की मांग है कि अगर EVM से ही चुनाव होना है तो वीवीपैट पर्चियों की गिनती जरूर हो। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।